हेलो गाइज आज हम स्टार्ट करने वाले हैं क्लास 10 English की Animals Poem की शौट समरी गाइज इसके राइटर हैं Ward Witwin और इस पोएफ में Ward Witwin ने बताया है Animals and Human Wings का कंपेरिजन उन्होंने कंपेरिजन किया है और Animals को बेटर बताया है Human की आपेक्षा वो कहते हैं कि अगर उन्हें turn करने को मिले मतलब अपनी life जीने को मिले दुबारा से तो वो एनिमल life में जीना चाहेंगे पोयम की starting बो वो कहते हैं कि उन्होंने animals की life better पाई है human की अपिक्षा जब वो animals के साथ रहने गए क्योंकि animals जो होते हैं वो संसारिक चीजों से दूर होते हैं हुमन्स की लाइफ में बहुत सारी संसारिक चीज़े होती हैं मान लीजे रहने का घर, AC, फ्रिज, कूलर, TV, गाड़ी इनकी सहारे वो जीने लगता है और वही पर एनिमल्स इन सारी चीजों से दूर होते हैं उनकी लाइफ में काफी शान्ती होती है यसलिए जो ओते हैं वो उनकी लाइफ में जाकर जीना चाहते हैं वो कहते हैं कि हुमन्स जो होते हैं वो एनिमल्स और जो हमारे हुमन होते हैं दोनों की लाइफ में इंट्रोफेर करते हैं दोनों की बातों में इंट्रफेर करते हैं बट एनिमल्स ऐसा कुछ भी नहीं करते हैं अगर फरक आया है तो सिर्फ इतना आया है कि आज उनसे उनके रहने के घर चीन लिए जाते हैं जंगल काट दिये जाते हैं फिर भी वो कुछ नहीं करते मजबूरी में उन्हें रोड पर उतरना पड़ता है वो हमें इसलिए करते हैं क्योंकि वह हमारी जो हम लोगों ने उनकी जगहा चीन लिया उनके रहने की जगहा चीन लिया और जैसे वह पचास साल पहले घास पूस काकर अपने जीवन बिदा रहे थे वैसे ही आज भी घास पूस खाकर अपनी जुंदगी जी रहे होते हैं और दर कहते हैं शायद इसलिए वो काफी लंबे समय तक खड़े होकर एनिमल्स को देखते रहे वो कहते हैं कि एनिमल्स अपने दुख की शिकायत किसी से नहीं करते हैं आप सब ने भी देखा होगा कुछ भी हो जाए तो पूरे गाव में धिलोरा पीट द जाते हैं और अपनी लाइक को साधा सिंपल तरीके से जीते चले जाते हैं वो रातों को जाते नहीं और कभी भी किसी गलती को करने के बाद पश्चताप में रोते भी नहीं इसका मतलब यह है कि वो हुमन से काफी डिफ्रेंट है वही पर एक बात और बताते हैं ओथर कहते हैं कि अपने अपने कर्मों को अच्छा दिखाने के लिवे अपने साथियों में खुद को बेटर बताने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं एनिमल्स ना ही कभी दिखावा करते हैं और ना ही कभी किसी को दुख पहुचाने के बारे में सोचते हैं क्योंकि वे संतुस्ट हैं वही पर जो मानव है human है वो संतुस्ट नहीं है वो संसारे चीजों में उलजा हुआ है उत्र पता थे हैं कि जो एनिमल्स होते हैं वो इस दुनिया में पाई जाने वाली किसी भी चीज के मालिक नहीं बनना चाहते हैं बड़ जो हमारे human character में ये quality रहती है कि हम सब को अपने अधीन करना चाहते हैं खुद को मालिक बनाना चाहते हैं और सबसे बड़ा सबसे बड़ा बनाना चाहते हैं बड़ एनिमल्स में ऐसा कुछ नहीं होता हम लोग मतलब जो इनसान होते हैं वो कभी भी संतुस्ट नहीं होते हमें और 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 चाहिए होता है चाहें वो लव हो relationship हो पैसा हो सब कुछ और जादा चाहिए होता है और थर एक बात और बताते हैं वो कहते हैं कि हमारी मानब जाती में उच नी जात पात ये सारी चीजे मानी जाती है अमीर गरीब को हर इंसान को अलग तरीके से ट्रीट किया जाता है बट एनिमल्स में ऐसा कुछ नहीं होता, वहां सब एकुल है सब को एक समान इज़त दी जाती है और सब एक जैसे रहते हैं जो हमारी मानब जाती है उसे कितना भी दे दो वो हमेशा खुद को संसार में दुखी और निर्धन दिखाना चाहता है बट एनिमल्स में ऐसा कुछ नहीं है, उनके पास कुछ ना होते हुए भी कि वो बहुत जादा अमीर हैं, खुश है, ठीक है, अपनी लाइफ में हमेशा सेटिस्फाइ रहते हैं अससे और एनिमल्स की एक और कोईलिटी रहती है कि वो रिलेशन्शिप को लेकर बहुत जादा इमानदार होते हैं और यूमन्स से हो या फिर एनिमल्स से हो आपने डॉक को देखा होगा जो एक इनसान के पीछे मेशा गुनता रहता है, और हमेशा उसकी help करता है, कभी उसके सांथ गदारी नहीं करता और बताते हैं कि एनिमल्स एनिमल्स को खाते हैं पर वो इस बात को शिपाली की कोशिश नहीं करते कि हम लोग नहीं खाते यूमन में क्या है वो पीट पर बार करने जानता है वो दोस्ती में खंजर भोकना जानता है वो पीट के पीछे बार करता है और हमेशा आपके सामने अच्छा प्रेजेंट होता है और पीछे से गलत बाते कहता है गलत सोचता है आपके बारे में बट ऐसा एनिमल्स में नहीं ह भूदा लास्ट में पोईट कहना चाहते हैं यानि और कहते हैं कि हाँ यह सच है कि जो एनिमल्स को मार कर खाते हैं बट वो अपने रिलेशन्शिप को साभने प्रेजेंट करते हैं सचाई प्रेजेंट करते हैं ना कि धोके-धड़ी से एक दूसरे को मारने जैसी भावना कहते हैं कि शायद जो हमारा human थाना वो पहले ऐसे ही थे जो एनिमल्स हैं वैसे ही थे बट पता नहीं जो human है उन्होंने बहुत सारी चीज़े अपनाना स्टाइट कर डिया और जो human का behavior था वो शायद अनिमल्स ने ले लिया हैं और वो उसी behavior पर चलते हैं पहले ऐसे इंसान हुआ करते थे आज उनके behavior पर जानवर वैसी ही हरकते करते हैं तो यही था हमारे शिप्ट्राई होप आपको समझ आया होगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और सौट चमरी के साथ झाल